स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं क्लास इलेवन सब्जेक्ट chemistry का चैप्टर नंबर फर्स्ट। तो लास्ट लेक्चर में हमने द्रव्य का वर्गीकरण डिस्कस कर लिया था कि द्रव्य को तीन प्रकार में बांटा गया है। उसके बाद हमने कुछ द्रव्यमान, घनत्व, ताप इनके बारे में बात करी थी। देखो, आपके बुक में एक टॉपिक दिया हुआ है, वैज्ञानिक संकेतन। बहुत सिंपल सा टॉपिक है, आप बुक में से खुद पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये टॉपिक आपको खुद को पढ़ना है बुक में से, इसमें कुछ ही नहीं है कि हम कोई भी, जैसे हमें संख्या दी हुई है, जैसे आपको दिया हुआ है one two four five zero zero zero, तो हम उसको किस प्रकार से लिखते हैं, वन टू फोर फाइव, और जो ये जीरो है उसको हम क्या लिखते हैं, दस की पावर करके लिख देते हैं। कितनी जीरो है, जैसे यहाँ पे चार जीरो है तो यहाँ पे हम लिख देंगे one two four five into दस की पावर चार। तो मतलब किसी संख्या को एन इंटू टेन की पावर एन में यहाँ पे लिखा जाता है। तो ऐसा कुछ वैज्ञानिक संकेतन में आपको समझाया हुआ है। उसके बाद में आगे आता है इसमें गुणा और भाग करना, कि जो दशमलव में संख्या दी हुई है वो भी संख्या है वो दशमलव में है या फिर घातांक के रूप में दी हुई है, तो उसका गुणा और भाग किस प्रकार से करते हैं। तो ये आप सभी को आता होगा कि जब हम घातों का जब हम गुणा करते हैं तो घात क्या होती है, आपस में जुड़ जाती है। जैसे फर्स्ट आपके एग्जाम्पल बताया हुआ है, बुक में दिया हुआ है, जैसे 5.6 इंटू टेन की पावर फाइव, इसका गुणा किया हुआ है 6.9 इंटू टेन की पावर एट। तो हम क्या करेंगे, 5.6 इंटू सिक्स पॉइंट नाइन करेंगे, और जो ये पावर है, जब बेस सेम होता है तब पावर जुड़ जाती है, आधार क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। तो यह क्या हो जाएगी, आठ प्लस पाँच, तो कितनी आ जाएगी अपने थर्टीन, पावर कितनी आ जाएगी थर्टीन। तो इसका आंसर आएगा thirty eight point six, thirty eight point six four into ten की पावर थर्टीन। तो इस प्रकार से हम किसी भी संख्या को वैज्ञानिक संकेतन में लिख सकते हैं। गुणा किस प्रकार से करते हैं, जोड़ते कैसे हैं, भाग कैसे करते हैं और घटाते कैसे हैं, तो ये हमें दिखाया हुआ है और बुक में अच्छे से सोल्व भी किया हुआ है। तो ये आपको खुद को पढ़ना है, खुद को समझना है, आपको सबको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। ये जो टॉपिक है सार्थक अंक, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके कुछ नियम दिए हुए हैं बुक में, तो ये आपको अच्छे से समझना है। बुक में जो नियम दिए हुए हैं वहाँ से नियम अच्छे से पढ़ना है आपको और समझना है, तो आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा, क्योंकि विद एग्जाम्पल के साथ में आपको बुक में समझाया हुआ है। तो देखो हम इसको थोड़ा सा एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि सार्थक अंक क्या होते हैं। सार्थक अंक जिसे इंग्लिश में कहते हैं सिग्निफिकेंट फिगर।
तो देखो सार्थक अंक क्या होते हैं, तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि मापन में अनिश्चितता क्या होती है या मापन में त्रुटि क्या होती है। तो देखो बेटा, जब भी हम मापन करते हैं तो हमने कोई भी एक मापन किया और हमारे पास एक मान आता है। मान लो हमने किसी भी वस्तु का मापन किया और जो हमारे पास मान आ रहा है वह कितना आ रहा है हमारे पास, ग्यारह पॉइंट सात चार एम एल। तो देखो जो ये हमारे पास वैल्यू आ रही है ये क्या है, निश्चित मान है। क्या है, निश्चित मान है, निश्चित वैल्यू हमारे पास आई है। और इसकी जो ये अंतिम वैल्यू होती है, इस वैल्यू में हमेशा प्लस माइनस वन की, या फिर आप प्लस माइनस टू भी कर सकते हैं, प्लस माइनस थ्री भी कर सकते हैं। तो इनकी यहाँ पे अनिश्चितता हमेशा पॉइंट के बाद जितनी भी संख्याएँ होती है उसमें हमेशा प्लस माइनस की कुछ ना कुछ अनिश्चितता पाई जाती है। आप कभी भी वैल्यू को लिखते हैं, जैसे आंसर में आपकी वैल्यू आ रही है सात चार पाँच छः सात, तो हम क्या करते हैं जनरली दो अंकों तक ही अपना आंसर लिखते हैं। तो हम क्या करते हैं, लास्ट का अंक होता है या तो हम उसमें एक जोड़ देते हैं तो ये कितना हो गया ग्यारह पॉइंट सात पाँच, या फिर हम क्या कर देंगे दो जोड़ देते हैं, तीन जोड़ देते हैं। इस प्रकार से इसमें प्लस माइनस, यहाँ पे प्लस वन की अनिश्चितता, यहाँ पर प्लस टू की, यहाँ पे प्लस थ्री की अनिश्चितता देखी जाती है। मतलब कुछ ना कुछ इसमें अनिश्चितता पाई जाती है। पॉइंट के बाद में जो अंतिम अंक आता है, पहले वाला जो अंक होता है वो तो निश्चित होता है और पॉइंट के बाद में जो अंक होते हैं उसमें प्लस माइनस की हमेशा अनिश्चितता पाई जाती है। तो देखो यहाँ पे मान लो प्लस प्लस वन की यहाँ पे अनिश्चितता है, तो प्लस वन की अनिश्चितता है तो इस वैल्यू को हम कितना कर देंगे ग्यारह पॉइंट सात पाँच, जो हमारा क्या हो गया आंसर हो गया। हम इसमें हमेशा कुछ ना कुछ अनिश्चितता पाई जाती है, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर केवल दशमलव के अंकों में ये हमें देखने को मिलती है। देखो जैसे इसे और एग्जाम्पल से समझो कि हमारे पास कोई वैल्यू आई है one seven one point eight eight, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं one seven one point eight nine भी हम इसको लिख सकते हैं। मतलब यहाँ पे भी क्या है प्लस वन की इसमें अनिश्चितता पाई गई है, प्लस वन की यहाँ पे अनिश्चितता है।
तो मतलब पॉइंट के बाद में जो वैल्यू आती है उसमें कुछ ना कुछ अनिश्चितता पाई जाती है और ये जो मान होता है इस मान को हम त्रुटि मान भी कहते हैं या हम क्या कहते हैं मापन में अनिश्चितता या फिर मापन में त्रुटि। ये जो मान आ रहा है हमारे पास, इन मान को हम त्रुटि मान भी कहते हैं। या हम कहें मापन में त्रुटि होना, मापन में त्रुटि क्या कहते हैं इसे हम, और मापन में त्रुटि। तो ये क्या हो गई अपने मापन में अनिश्चितता, कि मापन में अनिश्चितता हम किस प्रकार से देखते हैं। तो यहाँ पे इसकी हेडिंग लिख सकते हैं आप, मापन में अनिश्चितता। सार्थक अंक में ही हम इसे पढ़ रहे हैं। उसके बाद हम बात करते हैं सार्थक अंक की, कि सार्थक अंक क्या होते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो देखो बेटा, सार्थक अंक की डेफिनेशन होती है किसी मापन में मान के अर्थपूर्ण अंकों की जो संख्या होती है उसे हम सार्थक अंक कहते हैं। तो इसकी डेफिनेशन आपको याद रखनी है। डेफिनेशन क्या है, किसी मापन में मान के अर्थपूर्ण अंकों की संख्या, वो क्या कहलाते हैं, अपने सार्थक अंक। देखो आप एक एग्जाम्पल से समझो कि हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि कोई वस्तु है मेरे पास, उसका मूल्य है वन टू थ्री फोर रुपए। कितना मूल्य है, वन टू थ्री फोर। अब देखो मैं आपसे पूछती हूँ कि इसमें सार्थक अंक कितने हैं, तो इसमें कितने सार्थक अंक हैं? यहाँ पे ऐसा कोई अंक है क्या जिसे आप हटा सकते हैं? कोई अंक नहीं है। तो यहाँ पे टोटल कितने सार्थक अंक हैं, चार अंक हैं, क्योंकि यहाँ पे एक भी बीच में कोई शून्य नहीं है, पहले भी कोई शून्य नहीं है, बाद में भी शून्य, कोई भी यहाँ पे शून्य नहीं है। तो इसमें सार्थक अंक कितने होंगे, चार होंगे। तो यही आपके सार्थक अंक का फर्स्ट नियम है। अब देखो आप अपनी जो बुक है उसमें सार्थक अंक निर्धारण के कुछ नियम दिए हुए हैं, तो वो नियम आपको खुद को पढ़ना है और समझना है, खुद को आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। इसमें ऐसा कुछ है नहीं ज़्यादा समझने का, नियम पढ़ो और साथ में उसके क्वेश्चंस एग्जाम्पल्स सॉल्व करो। सार्थक अंक निर्धारण के नियम।
तो फ़र्स्ट नियम क्या है? अभी अभी मैंने एग्जाम्पल बताया था आपको कि मैंने एक संख्या ली थी वन टू थ्री फोर, जिसमें सार्थक अंक कितने आ रहे थे? चार। तो यही आपके पहला नियम होता है कि सभी गैर शून्य अंक सार्थक अंक होते हैं। गैर शून्य अंक का मतलब क्या होता है कि कोई भी शून्य नहीं हो, शून्य के अलावा जितने भी अंक हैं, जैसे आप एग्जाम्पल ले लो five four three seven eight, यहाँ पे क्या है, एक भी शून्य नहीं है। तो ये जो अपना फ़र्स्ट नियम है कि सभी गैर शून्य अंक सार्थक अंक होते हैं, वो यहाँ पे सिद्ध हो रहा है। कैसे? देखो यहाँ पे एक भी शून्य नहीं है तो ये सभी क्या होंगे, सार्थक अंक होंगे। तो यहाँ पे सार्थक अंकों की संख्या कितनी हो गई, पाँच। कितने सार्थक अंक हो गए इसमें, पाँच। तो ऐसे आप और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो ऐसे आपकी बुक में पाँच नियम दिए हुए हैं। ये नियम आपको खुद को पढ़ना है और इनको आपको समझ के इनके जो क्वेश्चंस आपकी बुक के पीछे दिए हुए हैं वो नियम को पढ़ते रहिए और साथ में उसको क्वेश्चन को सोल्व करते रहिए। तो ये आपके सार्थक अंक यहाँ से कंप्लीट हो जाते हैं। अब इसी में आता है आपके सार्थक अंकों को जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग करना। तो देखो ये थोड़ा सा मैं आपको एक बार समझा देती हूँ कि सार्थक अंकों को किस प्रकार से जोड़ते हैं, किस प्रकार से इनका गुणा करते हैं। तो हम यहाँ पे हेडिंग डालते हैं सार्थक अंकों का योग व घटाना। देखो समझो, इसे एक एग्जाम्पल से समझो। जैसे हमने एक एग्जाम्पल लिया कि हमने कोई संख्या ले ली जिनको हमें जोड़ना है और उसका हमें परिणाम नहीं निकालना है कि रिजल्ट कितना आएगा, उसमें सार्थक अंकों की संख्या हम किस प्रकार से निकालेंगे। तो देखो एक एग्जाम्पल लिया मैंने, हमारे पास ये दो तीन संख्या दी हुई है, ये हमारे पास संख्याएँ दी हुई है। तो हम क्या करेंगे, हमें क्या करना है, इनका योग। पहले हम बात कर रहे हैं केवल योग की, उसके बाद हम बाकी देखेंगे, गुणा देखेंगे और भाग देखेंगे। तो यहाँ पे लिख लो, पहले हम किसकी बात कर रहे हैं, योग की, कि सार्थक अंकों का हम योग किस प्रकार से करते हैं। देखो यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले लिया, अब इसको सोल्व करो तो हम इसको सादा जोड़ते हैं संख्याओं को, उसी प्रकार से जोड़ना है। तो ये कितना आएगा अपने, सेवन फोर पॉइंट तो ये अपना आंसर आएगा यहाँ पे। तो देखो, इसमें हमें क्या करना है? हमें इसको किस प्रकार से लिखेंगे? इसको हम, अब देखो हमारे पास इतनी बड़ी संख्या आई है तो हम इतनी बड़ी संख्या में तो इसको लिखेंगे नहीं। हम क्या करते हैं यहाँ पे कि हमने जो संख्याएँ ली है, उसमें हम देखते हैं कि दशमलव के बाद सबसे कम नंबर कितना है, सबसे कम संख्या दशमलव के बाद कितनी है। तो देखो यहाँ पे दशमलव के बाद तीन संख्या, यहाँ पे दो है, यहाँ पे चार है। तो हम जो आंसर लेते हैं वो किस प्रकार से लिखते हैं, इसका जो परिणामी हमारे पास आता है वो हम किस प्रकार से लिखते हैं कि दशमलव के बाद जितने कम अंक हैं उतने ही कम अंक हमको आंसर में भी लेने हैं। तो देखो यहाँ पे दशमलव के बाद सबसे कम अंक कितने हैं, दो। इसमें दशमलव के बाद तीन अंक है, इसमें कितने हैं, चार। तो हम क्या करेंगे, आंसर में भी दशमलव के बाद हमें सबसे कम जो नंबर है वही नंबर यहाँ पे लेना है। तो हम कितना लेंगे यहाँ पे, fifty two point four seven, ये हमारा इसका आंसर आएगा। हम इतना बड़ी वैल्यू यहाँ पे नहीं लिखते हैं, तो ये हमारा आंसर हो गया। फिर हमको क्या करना है, उसके बाद में हमको इसमें निकालने हैं सार्थक अंक। तो वो हम क्या करेंगे, जब आप सार्थक अंक के नियम पढ़ोगे, नियम समझोगे, एग्जाम्पल करोगे, तो वहाँ से आप इसमें निकाल लोगे कि इसमें सार्थक अंक कितने हैं। देखो ये जो हमारा ऊपर आंसर आया था fifty two point four seven zero four, इसमें सार्थक अंक कितने थे, छः। ये हमने नियम को देखते हुए निकाला है, इसमें सार्थक अंक कितने आ रहे हैं, छः। तो देखो हम इन संख्याओं का जो परिणामी मान लेते हैं उसमें दशमलव के बाद में हम उतने ही अंक रखते हैं जितने सबसे कम दशमलव स्थान वाली संख्या में होते हैं। जितने कम नंबर दशमलव के बाद में जो संख्या है उसमें होते हैं वही अंक हमको लेना है। तो ऐसा ही सेम हम बाकी में भी हम इसी प्रकार से करते हैं जोड़ में, और जो हम गुणा करते हैं संख्याओं का उसमें भी हम सेम यही प्रोसेस करते हैं कि हमें तीन या चार संख्याएँ दी हुई है उनका हमें गुणा करना है। तो हम जो उसका रिजल्ट निकालेंगे तो हम जो उसका आंसर लिखेंगे, मान लो हमारे पास बहुत बड़ी संख्या आ रही है तो दशमलव के बाद सबसे कम जो नंबर आता है वही नंबर हमें लिखना होता है। तो ये भी आपकी बुक में समझाया हुआ है। तो हम उसका परिणामी लिखेंगे और परिणामी लिखने के बाद में हम उसमें लास्ट में सार्थक अंक निकालेंगे कि इसमें हमारे पास कितने सार्थक अंक आते हैं। तो ये होता है सार्थक अंक का टॉपिक अपना कंप्लीट। बुक में से आप और अच्छे से इसको समझ लेना, ठीक है। उसके बाद हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे। सार्थक अंक में ही आपको दिया हुआ है एक टॉपिक, परिशुद्धता और यथार्थता। क्या दिया हुआ है? परिशुद्धता और यथार्थता। तो इसका जो मेन हेडिंग है वो होती है रसायन विज्ञान में मापन। हम जो अब डिस्कस करने वाले हैं वो है अपना टॉपिक रसायन विज्ञान में मापन, कि हम रसायन विज्ञान में मापन किस प्रकार से करते हैं।
तो देखो, रसायन विज्ञान में मापन के लिए हम दो विधियाँ प्रयुक्त में लेते हैं, दो विधियाँ प्रयोग की जाती है। कौन-कौन सी दो विधियाँ हैं? एक तो आता है अपने पास परिशुद्धता। रसायन विज्ञान में मापन के लिए हम दो विधियाँ काम में ले रहे हैं। कौन-कौन सी विधियाँ हैं? एक तो आता है अपने परिशुद्धता और एक विधि आती है दूसरी यथार्थता। फर्स्ट विधि क्या है? परिशुद्धता, और सेकंड विधि क्या है? यथार्थता। इसे हम कहते हैं प्रीसीजन और इसे हम कहते हैं एक्यूरेसी। अब देखो, हम देखते हैं कि परिशुद्धता क्या होती है और यथार्थता क्या होती है। सबसे पहले एक बार इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं कि परिशुद्धता हम किसे कहते हैं और यथार्थता किसे कहते हैं। थोड़ा-थोड़ा इनके बारे में हम लिख लेते हैं। तो देखो बेटा, परिशुद्धता जो होती है वो मापन में समीपता को दर्शाती है कि हमने किसी भी चीज़ को मापा, हमारे पास में उसको मापने पर जो वैल्यू आई है वो वैल्यू हमारी कैसी होगी? समीप होगी, आपस में एक दूसरे के निकट होगी। तो यहाँ पे एक बार आप लिख लें थोड़ा सा कि परिशुद्धता मापन में समीपता को दर्शाती है। क्या दर्शाती है? मापन में समीपता को दर्शाती है। और जो यथार्थता होती है वो मान में समीपता दर्शाती है। क्या दर्शाती है यथार्थता? मान में समीपता। अब हम देखेंगे कि मापन में समीपता और मान में समीपता किस प्रकार से हम देखते हैं। तो हम सबसे पहले बात करेंगे परिशुद्धता की। किसकी बात करेंगे? परिशुद्धता की। कि परिशुद्धता क्या होती है, इसे हम विद एग्जाम्पल समझेंगे। इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि परिशुद्धता क्या होती है। देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं परिशुद्धता की, तो हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि देखो हमारे पास कोई भी एक प्रयोग है, हमने कोई भी एक एक्सपेरिमेंट किया है और उस एक्सपेरिमेंट का जो प्रायोगिक मान आ रहा है, प्रयोग का जो प्रायोगिक मान है वो हमारे पास आ रहा है तीन। तो देखो हमारे पास किसी प्रयोग का किसी प्रयोग का प्रायोगिक मान आपको तीन दिया हुआ है कि इसका जो एग्जैक्ट वैल्यू है वो कितनी आनी चाहिए, तीन आ रही है। अब देखो, मानो कोई स्टूडेंट है ए, उसने जब फ़र्स्ट एक्सपेरिमेंट किया तो कितनी वैल्यू आई, जब सेकंड एक्सपेरिमेंट करेगा तो कितनी वैल्यू आएगी। तो हम उस वैल्यू को देखेंगे और उसमें देखेंगे कि क्या जो हमारे पास वैल्यू आ रही है उसमें समीपता है या फिर नहीं। तो देखो, एक स्टूडेंट है ए, ये दो एक्सपेरिमेंट कर रहा है, एक्सपेरिमेंट फ़र्स्ट, प्रयोग फ़र्स्ट और एक्सपेरिमेंट सेकंड। तो देखो, जब ये एक्सपेरिमेंट फ़र्स्ट किया इसने तो इसकी वैल्यू आई वो कितनी आई, 2.95। ये वैल्यू हमारी थ्री के आसपास ही आएगी, इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। तो देखो, कोई स्टूडेंट है, उसका नाम है ए, उसने जब फ़र्स्ट एक्सपेरिमेंट किया तो वैल्यू आई है 2.95। जब ये सेकंड एक्सपेरिमेंट करता है तो वैल्यू आती है हमारे पास 2.97। तो देखो, यहाँ से हम परिशुद्धता को समझते हैं कि परिशुद्ध मान क्या होते हैं, परिशुद्धता क्या होती है। तो देखो बेटा, हमारे पास जो ये दो वैल्यू आई है, ये दोनों वैल्यू एक दूसरे के समीप है, है या फिर नहीं है, समीप है। देखो 2.95 और 2.97 केवल 0.2 का यहाँ पे डिफरेंस है। तो ये वैल्यू क्या है, आपस में एक दूसरे के समीप है, एक दूसरे के निकट है। तो यही क्या होती है, परिशुद्धता। ये मान आपस में कैसे हैं, परिशुद्ध है, मापन में समीप है, मान एक दूसरे के निकट है। तो जो मान मापन में समीप होते हैं उसे ही हमने क्या कहा था, उन मानों को ही हमने क्या कहा था, परिशुद्ध मान या फिर परिशुद्धता। तो देखो, ये मान एक दूसरे के समीप है, तो ये मान जब एक दूसरे के समीप है तो यहाँ पे मापन में समीपता पाई गई है। क्या आप देखा है हमने यहाँ पे, यहाँ मापन में समीपता है। क्या है मापन में समीपता? मापन में समीपता क्या होती है, जब दो मान एक दूसरे के समीप होते हैं और जो मान आपस में समीप होते हैं उन मानों को हमने क्या कहा था, परिशुद्ध मान। परिशुद्धता क्या दर्शाती है, मापन में समीपता। तो देखो ये मान कैसे होंगे, परिशुद्ध होंगे।
ये मान कैसे होंगे? परिशुद्ध होंगे क्योंकि एक दूसरे के समीप हैं। परिशुद्ध होंगे क्यों होंगे? क्योंकि ये एक दूसरे के समीप है। तो यही क्या होती है? मापन में परिशुद्धता, या फिर हम कहें परिशुद्ध मान। तो परिशुद्ध मान क्या होते हैं? जो मान मापन में समीप आते हैं, एक दूसरे के समीप होते हैं, उन मानों को हम क्या कहते हैं? परिशुद्ध मान। तो समझ में आ गया सभी को परिशुद्ध मान क्या होते हैं, परिशुद्ध मान हम किस प्रकार से निकालते हैं। तो अब यहाँ से इसकी परिभाषा लिख लेते हैं। परिशुद्धता की परिभाषा क्या होती है? देखो बेटा, परिशुद्धता की परिभाषा क्या निकल कर आएगी यहाँ से? किसी प्रयोग के मापे गए मानों की समीपता या हम कहें निकटता। समीपता और निकटता का मतलब एक ही होता है। क्या कहलाती है? परिशुद्धता। तो हमारे पास जो दो वैल्यू आई थी 2.95 और 2.97, ये मान आपस में कैसे हैं? एक दूसरे के समीप हैं, इसलिए ये मान कैसे होंगे? यथार्थ होंगे, ओ सॉरी परिशुद्ध होंगे। हम परिशुद्धता की बात कर रहे हैं, कैसे मान होंगे? परिशुद्ध। तो परिशुद्ध मान क्या होते हैं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, या फिर हम इसे एक एग्जाम्पल से और समझ लेते हैं। देखो, मान लो हमारे पास किसी प्रयोग का प्रायोगिक मान हमें दिया हुआ है दो। प्रायोगिक मान कितना दिया हुआ है हमें? दो। अब देखो, हम दो स्टूडेंट लेते हैं, एक स्टूडेंट है ए और एक स्टूडेंट है बी। अब ए स्टूडेंट है वो भी एक, एक दो एक्सपेरिमेंट करेगा और बी स्टूडेंट भी दो एक्सपेरिमेंट करेगा और अपनी अलग-अलग वैल्यू निकालेगा। या फिर आप तीन स्टूडेंट ले लो ए बी सी। अब देखो स्टूडेंट ए है, उसने जब फर्स्ट एक्सपेरिमेंट किया तो उसकी वैल्यू आई है 1.93। कितनी आई है? 1.93। और जब ये सेकंड एक्सपेरिमेंट करेगा तो इसकी वैल्यू आई है 1.94। अब देखो स्टूडेंट बी है, ये जब फर्स्ट एक्सपेरिमेंट किया इसने तो इसकी वैल्यू आई 1.95 और इसने जब सेकंड एक्सपेरिमेंट किया तो उसकी वैल्यू आई 2.05।
अब देखो स्टूडेंट सी है, उसने जब एक्सपेरिमेंट किए तो उसकी कौन कौन सी वैल्यू आई? तो फ़र्स्ट एक्सपेरिमेंट में तो इसने जो वैल्यू निकाली वो निकाली 1.99 और सेकंड एक्सपेरिमेंट में इसने वैल्यू निकाली 2.01। अब देखो यहाँ पे हमें क्या देखना है कि कौन कौन से मान आपस में एक दूसरे के समीप है या फिर कौन कौन से मान परिशुद्ध हैं। परिशुद्ध मान देखने हैं हमको यहाँ पे। देखो ए के जो मान है 1.93 और 1.94, ये मान क्या है, आपस में एक दूसरे के समीप हैं। तो समीप हैं तो ये कैसे होंगे, परिशुद्ध होंगे। कैसे होंगे ये मान आपस में परिशुद्ध होंगे? क्यों होंगे? क्योंकि यह एक दूसरे के समीप है, तो इन मानों को हम परिशुद्ध मान कहेंगे। अब देखो बी के मान आए हैं 1.95 और 2.05, जो कि आपस में क्या है, समीप नहीं है। इनमें जो डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो ये क्या है, आपस में समीप नहीं है, तो समीप नहीं है तो परिशुद्ध भी नहीं है। अब देखो उसके बाद में हमारे पास एक वैल्यू आ रही है 1.99 और 2.01, जो कि सी ने जो एक्सपेरिमेंट करके जो वैल्यू निकाली थी वो वैल्यू है। अब ये दोनों मान भी आपस में क्या है, एक दूसरे के समीप हैं, तो ये भी कैसे होंगे, परिशुद्ध होंगे। तो आपको परिशुद्धता समझ में आ गई होगी, या फिर हम लिखें मान आपस में कैसे हैं, परिशुद्ध हैं, क्योंकि एक दूसरे के समीप हैं तो कैसे होंगे, परिशुद्ध। तो ये था अपने कॉन्सेप्ट परिशुद्धता का कि परिशुद्धता क्या होती है, परिशुद्ध मान क्या होते हैं। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं यथार्थता की, या फिर जिसे हम कहें यथार्थ मान। यथार्थ मान क्या होते हैं? तो यथार्थ मान क्या होते हैं? वास्तविक मान से मापे गए मानों की समीपता ही यथार्थता कहलाती है। तो यहाँ से इसकी डेफिनेशन लिखेंगे। वास्तविक मान, वास्तविक मान क्या माना था हमने? वास्तविक मान क्या होता है कि हमने किसी प्रयोग का जो प्रायोगिक मान निकाला था वही क्या था, हमारा वास्तविक मान था। तो वास्तविक मान से हम जो प्रयोग करके वैल्यू निकालेंगे तो वो वैल्यू वास्तविक मान की वैल्यू से समान आएगी, समीपता दर्शाएगी आपस में। तो उन मान को हम क्या कहेंगे, यथार्थ मान। परिशुद्ध मान में तो क्या थी, जो मापन में जो वैल्यू आ रही थी वो समान आ रही थी, लेकिन जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू थी उससे क्या थी, अलग थी। लेकिन जो यथार्थता है उसमें जो मान आएगा, ये जो वास्तविक मान है इस वैल्यू के आसपास में आएगा, इसकी जो समानता होगी वो वास्तविक मानता से समानता यहाँ पे पाई जाएगी। तो देखो इसकी डेफिनेशन होती है वास्तविक मान से मापे गए मानों की समीपता यथार्थता कहलाती है। अब देखो इसे एक एग्जाम्पल से समझो। जैसे मान लो कि पहला हमने जो एक्सपेरिमेंट किया था या फिर अभी अभी हमने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें हमारा प्रायोगिक मान आ रहा था, वो कितना आ रहा था? प्रायोगिक मान या फिर हम कहें वास्तविक मान कितना आया था हमारे पास? दो। कितना आया था हमारे पास? दो। अब देखो ये हमारे पास जो वैल्यू आई थी, ये वैल्यू हमारे हमने जो सी सी कोई स्टूडेंट था उसने जो एक्सपेरिमेंट किया था तो उसकी वैल्यू कितनी आई थी? 1.99 और 2.01। तो ये जो दोनों वैल्यू आई है ये वास्तविक मान दो है इसके पास में है, तो ये मान क्या होगा? यथार्थ मान होगा। यथार्थ मान अभी अभी मैंने इसके डेफिनेशन में आपको क्या बताया था कि वास्तविक मान से मापे गए जो मानों की समीपता होती है उसे हमने क्या कहा था? यथार्थता। मतलब ये हमारा वास्तविक मान हो गया, ये हमारा मापा गया मान होगा। तो इसमें जो समीपता होगी वो किस किस के बीच में होगी? वास्तविक मान और मापे गए जो मान है उनकी वैल्यू आपस में एक दूसरे के पास पास आएगी। तो सी के जो मान होंगे वो परिशुद्ध के साथ साथ यथार्थ मान भी होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि ये वास्तविक मान से आपस में समान है। तो देखो सी की दोनों वैल्यू, सी की दोनों वैल्यू दो के पास है, जो अपना वास्तविक मान है, प्रायोगिक मान है, तो ये यथार्थ होंगी। कैसे होंगे ये मान? कैसे होंगे? यथार्थ होंगे। देखो प्रायोगिक मान दो था और सी की दोनों वैल्यू कौन कौन सी थी? 1.99 और 2.01। तो ये दोनों वैल्यू ही दो के समीप हैं, इसलिए कैसी होगी? यथार्थ होगी। तो समझ में आ गया होगा आपको यथार्थता क्या होती है, यथार्थ मान क्या होते हैं। देखो इसे और एक एग्जाम्पल से समझ लो कि जैसे किसी प्रयोग का प्रायोगिक मान या वास्तविक मान हमें पाँच दिया हुआ है अब कोई स्टूडेंट है, उसने जब एक्सपेरिमेंट किए अलग अलग तो उसकी वैल्यू कितनी आई है? 4.99 और 5.02 तो ये दोनों मान इस मान के समीप हैं तो कैसे होंगे आपस में? यथार्थ होंगे। यही आपको ध्यान रखना है कि यथार्थ मान क्या होते हैं। तो ये हो गई अपने रसायन विज्ञान में मापन, जो कि हम दो विधियों द्वारा करते हैं, यथार्थता और परिशुद्धता। तो ये टॉपिक अपने कंप्लीट हो गया। अब हम एक टॉपिक और लेते हैं, संख्याओं का निकटन। सार्थक अंकों का गुणा और भाग जहाँ पे दिया हुआ है, उसी के नीचे आपके तीन नियम दिए हुए हैं कि हम संख्याओं का निकटन किस प्रकार से करते हैं। संख्याओं का निकटन क्या होता है? तो देखो हम यहाँ पे टॉपिक लिखते हैं अपना, संख्याओं का निकटन। क्या है अपने टॉपिक का नाम? संख्याओं का निकटन। संख्याओं का निकटन क्या होता है? जैसे हमें कोई वैल्यू दी हुई है तो हम उस वैल्यू को किसके आसपास में रखते हैं, किस प्रकार से हम उस वैल्यू को रखते हैं, तो ये होता है संख्याओं का निकटन। या फिर हम कहें कि जैसे कोई वैल्यू हमें दी गई है तो उसको हम राउंड ऑफ में किस प्रकार से लिखते हैं। हमें कोई बिल बनकर आया है हमारे पास तो हम उसको किस प्रकार से राउंड ऑफ में पे करते हैं, तो वही क्या कहलाता है, संख्याओं का निकटन। तो देखो इसे हम इस प्रकार से समझते हैं संख्याओं के निकटन को। जैसे मान लो आपने कोई वस्तु खरीदी, उसका मूल्य है आपके पास one zero seven zero point four eight रुपये किसी वस्तु का मूल्य है। क्या है ये? किसी वस्तु का मूल्य। क्या आ गया है हमारे पास? किसी वस्तु का मूल्य कितना आया है? One zero seven zero point four eight रुपये। अब देखो आपको जब इसको पे करना है, दुकानदार को आप जब पे करेंगे तो आप कितना करेंगे? एक सौ सत्तर पॉइंट अड़तालीस रुपये पे कर दोगे क्या आप? नहीं करोगे, क्योंकि पॉइंट अड़तालीस पैसे होते ही नहीं है। तो आप क्या करोगे, या तो आप कितने रुपए पे करोगे, वन जीरो सेवन वन, या फिर आप पे करोगे वन जीरो सेवन, या तो आप वन जीरो सेवन जीरो पे कर दो या फिर वन जीरो सेवन वन आप पे करेंगे। तो यानी क्या होता है, राउंड ऑफ में हम इतना बिल, इतनी जो पैसे हैं वो क्या करेंगे, पे करते हैं शॉपकीपर को, दुकानदार को हम कोई वस्तु का इतना मूल्य उसको देते हैं। तो ये वैल्यू क्या आती है अपनी, राउंड ऑफ वैल्यू है। कैसी वैल्यू है ये, मान कैसा है, राउंड ऑफ मान कहते हैं जिसे हम।
तो अब देखो, हम देखते हैं संख्याओं के निकटन करने के नियम कि संख्याओं का निकटन हम किस प्रकार से करते हैं। तो हम बात करते हैं संख्याओं के निकटन के नियम की कि कौन-कौन से नियम होते हैं। ये नियम आपकी बुक में भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए हुए हैं, तो आप वहाँ से नियम को समझ सकते हैं। उस नियम को मैं आपको यहाँ पे ओनली एग्जाम्पल लेकर समझाऊंगी। देखो फर्स्ट नियम होता है, मैं यहाँ पे लिख नहीं रही हूँ नियम को, केवल यहाँ पे समझा रही हूँ। लिखा वहाँ से सकते हैं नोट्स में कि फर्स्ट नियम क्या होता है। देखो हमें क्या करना है, जैसे आपको कोई संख्या दी हुई है तो उसमें अंतिम अंक सबसे दाईं ओर का अंक है जिस अंक को आपको हटाना है। तो यदि सबसे अंतिम अंक संख्या का जो हमें हटाना है वो पाँच से ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे। देखो एक एग्जाम्पल से समझो कि जैसे हमें एक संख्या दी हुई है, देखो हमें ये एक संख्या दी हुई है, अब हम क्या करते हैं, जनरली दो वैल्यू तक की संख्या को लिखते हैं। तो हमें इसके दाईं ओर का सबसे लास्ट का जो अंतिम अंक है ये आपको हटाना है। तो फर्स्ट नियम क्या कहता है कि यदि दाईं ओर या अंतिम अंक जो हमें हटाना है वो पाँच से ज़्यादा है, यदि ये वाला अंक जो हमें हटाना है ये पाँच से ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, इससे जस्ट पहले वाले अंक में प्लस वन कर देंगे। इससे जो अंक हमें हटाना है यहाँ पे आठ है जिसको हमें हटाना है तो ये पाँच से बड़ा है। यदि यह अंक हटाने वाला पाँच से बड़ा है तो हम क्या करते हैं, इससे जस्ट पहले वाला जो अंक है यहाँ पे सात कोई भी हो सकता है, तो इससे पहले वाला जो नंबर होगा उसमें हमेशा प्लस वन कर देंगे। तो इसका जो हमारे पास आंसर आएगा वो आएगा one two three point nine eight. तो हमने क्या किया, हम अंतिम अंक को हट-, हटा रहे हैं और वह अंक यदि हमारा पाँच से बड़ा आ रहा है तो उसे जस्ट पहले वाले अंक में हम एक जोड़ देंगे। अब देखो इसका सेकंड नियम क्या कहता है, तो इसका सेकंड नियम की हम डिस्कस करते हैं। एक बार और इसका एग्जाम्पल समझ लो। जैसे आप एग्जाम्पल ले लो तैंतीस पॉइंट सड़सठ। अब देखो यहाँ पे हमें सात को हटाना है। अब देखो बेटा सात पाँच से बड़ा है तो हम क्या करेंगे, इससे जस्ट पहले वाला जो ये अंक है इसमें प्लस वन कर देंगे तो ये कितना आएगा तैंतीस पॉइंट सात सात, ये अपना क्या आएगा यहाँ पे आंसर। अब देखो हम इसका सेकंड नियम की बात करते हैं। सेकंड नियम क्या कहता है, तो देखो सेकंड नियम हमें क्या कहता है कि यदि अंतिम अंक जिसे हमें हटाना है वो पाँच से छोटा है। देखो एग्जाम्पल से समझो, एक एग्जाम्पल है thirteen point three four three. अब ये अंक है यहाँ पे अंतिम अंक जिसको हमें हटाना है। हम हमेशा यहाँ पे अंतिम जो अंक है उसी को हटाएंगे, तो इस अंतिम अंक को हमें हटाना है और ये अंक कैसा है, यदि पाँच से छोटा है, कैसा है पाँच से छोटा, तो इसमें हम क्या करेंगे, यदि ये अंक पाँच से छोटा है तो हम क्या करते हैं, इससे जस्ट पहले वाला जो अंक होता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, उसको हम ऐसे की ऐसे लिख देते हैं। तो इसका आंसर जो आएगा वो थर्टीन पॉइंट थ्री फोर ही आएगा। थ्री को तो हम हटा रहे हैं और ये जो इससे जस्ट पहले वाला अंक है, तब थ्री को हम हटा रहे हैं तो ये कैसा है, पाँच से छोटा है, तो इससे जस्ट पहले वाले अंक में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब देखो इसका एक नियम और बचता है, थर्ड। थर्ड नियम हमें क्या कहता है, देखिए बेटा क्या कहता है हमें थर्ड नियम, कि यदि अंतिम अंक जिसे हमें हटाना है वो पाँच है, क्या है, पाँच, तो हमारे पास दो कंडीशन आती है, यहाँ पे दो स्थितियां आती है कि पाँच से पहले वाला अंक यदि सम हो, पाँच से पहले वाला अंक, पाँच को हमें हटाना है तो या तो पाँच से पहले वाला अंक सम हो या पाँच से पहले वाला अंक विषम हो। क्या हो, या तो सम होगा या फिर कैसा होगा, विषम। तो देखो ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, तो देखो पाँच से पहले वाला अंक यदि सम है तो हम क्या करेंगे, देखो हम इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। एक एग्जाम्पल ले लिया मैंने 5.345। अब हमें यहाँ से पाँच को हटाना है, तो पाँच से पहले वाला अंक कैसा है, सम। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं पाँच से पहले वाला अंक सम हो, तो ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे, तो यदि पाँच से पहले वाला अंक सम है तो ऐसी स्थिति में इस अंक में कोई परिवर्तन नहीं होगा, तो अपना जो आंसर आएगा वो यही आएगा 5.34। अब यदि विषम हो, पाँच से पहले वाला अंक यदि जिसको हम हटा रहे हैं उसे जस्ट पहले वाला अंक विषम हो, ये हमने एक एग्जाम्पल ले लिया, यहाँ पे पाँच को हमें हटाना है, इससे पहले वाला अंक अपना कैसा है, विषम है, तो हम क्या करेंगे, इस पहले वाले अंक में एक की वृद्धि कर देंगे। यदि ये नंबर विषम है तो हम इसमें एक प्लस वन कर देंगे, क्या कर देंगे, प्लस वन, तो इसका अपने आंसर होगा सिक्स पॉइंट फोर फोर। क्या आंसर होगा, सिक्स पॉइंट फोर फोर। तो ये संख्याओं के निकटन के नियम है जो कि मैंने आपको समझा दिए और आपकी बुक में भी दिए हुए हैं, तो ये आपको समझने हैं। चलो नेक्स्ट आगे का हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे।